प्रकृति का दूसरा नियम है, जिसके पास जो होता है वह वही बांटता है। सुखी सुख बांटता है, दुखी दुख बांटता है, ज्ञानी ज्ञान बांटता है, भ्रमित भ्रम बांटता है और भयभीत भय बांटता है। और आप क्या बांटना चाहते हैं ये आप ही पर निर्भर करता है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 28 मार्च के इस विशेष एपिसोड में आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 28 मार्च 2022 है और दिन सोमवार का है। आज के विशेष उपाय में सोमवार ही शिव जी का दिन क्यों माना जाता है, इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। तो संवत 2078 का चैत्र कृष्ण पक्ष चल रहा है, एकादशी तिथि है दोपहर में चार बज के पंद्रह मिनट तक, जिसके बाद में द्वादशी तिथि आरंभ होगी। श्रवण नक्षत्र है साढ़े बारह बजे तक, जिसके बाद में धनिष्ठा नक्षत्र आरंभ होगा। वहीं पे आज चंद्रमा मकर राशि में रहेगा रात के ग्यारह बज के चौपन मिनट यानी कि लगभग बारह बजे तक। तो ऐसे में जो भी प्रेडिक्शन है वो मकर राशि के चंद्रमा को बेसिस मानते हुए ही किए जाएंगे। आज सोमवार के दिन पे राहु काल का समय, जिसमें माना जाता है कि कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता, कोई भी मांगलिक काम नहीं किया जाता, कोई भी इंपॉर्टेंट बिजनेस मीटिंग नहीं की जाती, तो वो समय है सुबह के साढ़े सात बजे से लेके नौ बजे तक। और वहीं पे शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो है वो है दोपहर के तीन बज के सैंतीस मिनट यानी कि थ्री थर्टी सेवन से सिक्स थर्टी सेवन तक। ऐसे में अगर आप यात्रा करना चाहते हैं, आप कहीं इंपॉर्टेंट मीटिंग के लिए बाहर निकलना चाहते हैं या फैमिली के साथ में कहीं घूमने जाना चाहते हैं, तो दक्षिण दिशा और पश्चिम दिशा सबसे सर्वश्रेष्ठ दिशाएं रहेंगी आज के दिन, जहां पे कोई भी विघ्न नहीं आएगी, मंगलमय यात्रा रहेगी, सुखपूर्ण रहेगी। वहीं पे दिशाशूल दोष जो है वो पूर्व दिशा में और आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट दिशा में आपको देखने को मिलने वाला है। तो ऐसे में दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए दूध पी करके या दूध का कुछ बना हुआ खा करके अपनी यात्रा आप आरंभ कीजिएगा। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, मुसल योग, सुनफा योग, सम योग, वैशी योग, काहल योग, चंद्रमंगल योग, अखंड साम्राज्य योग और केंद्र त्रिकोण राजयोग जैसे राजयोगों का आपको साथ मिलने वाला है। अब आपको राजयोगों के बारे में कुछ बताता हूं। आप में से कई लोग फोन करते हैं कि मेरी जिंदगी त्रस्त है, परेशान हूं, कुछ भी कर रहा हूं, फायदा नहीं मिल पा रहा है।
मैं कुछ भी कैसे भी कोशिश कर लूं, मेरा कुछ भला नहीं हो पा रहा है। मैं मेहनत करता हूं, लोग अड़चन डाल देते हैं काम में, बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं। और वहीं पे कई बार कंप्लेंट अपने साथ में दूसरे की ओर करते हैं कि मैं इतनी मेहनत करता हूं पर फिर भी सामने वाला मेहनत नहीं करके भी मुझसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाता है। मैं मेहनत इतनी करता हूं, सामने वाले को देख करके जल बैठता हूं, जब वो कुछ भी नहीं करता, हाथ पे हाथ धर के बैठता है, फिर भी उसका भला हो जाता है। तो यहां पे समझने की बात है कि भाग्य भी कोई चीज़ है। भाग्य क्या है? जब कुंडली में राजयोग होते हैं तो राजयोग मतलब राजाओं के समान योग। कभी पहले राजाओं को काम करते हुए देखा था? खेतों में काम करते हुए देखा है? कभी भी नहीं। हाथ पे हाथ धर के बैठे इंसान तो भी कमा बैठता है। तो वहीं पे जब आपकी कुंडली में राजयोग प्रबल होते हैं तब आप भी आराम से बैठे हुए बहुत अच्छे से प्रॉफिट कमा सकते हैं। पर वहीं पे अगर मेहनत कर ली तो उसी प्रॉफिट को लाख गुना ज्यादा बढ़ा भी सकते हैं। और जब कुंडली में दुर्योग प्रबल हो तो इसका मतलब है कितनी भी मेहनत कर लीजिए, जी जान लगा दीजिए, पर फिर भी आपको कहीं ना कहीं पे अड़चन देखने को मिलेगी ही, कहीं ना कहीं पे कमी पेशी रहेगी ही। तो ऐसे में स्वयं के लिए आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना कि आपकी कुंडली में राजयोग प्रबल है या दुर्योग प्रबल है। राजयोगों की दशाएं कब आएंगी, उससे आपको क्या फ़ायदा मिलेगा, कितना फ़ायदा मिलेगा, और दुर्योग जो है कुंडली में उनकी दशाएं कब आएगी, वो कब प्रबल है, उनका आपको कब फेस करना पड़ेगा नुकसान। अगर आप भी स्वयं के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घर परिवार में सभी सदस्यों के लिए सोच रहे हैं कि राजयोग जन्म पत्रिका बनवा लेनी चाहिए, तो साइड में जो नंबर्स दिए हैं इस पे संपर्क कीजिए, इनसे पूछिए कि राजयोग जन्म पत्रिका बनवाने का मुझे क्या फ़ायदा मिल सकता है और कैसे ये राजयोग जन्म पत्रिका मिलेगी और मुझे इससे कैसे पढ़ना है। बात एक हमेशा ध्यान रखिएगा, जैसे इंजीनियरिंग की किताब लेकर के इंसान इंजीनियर नहीं बन जाता, डॉक्टर की किताब लेकर के इंसान डॉक्टर नहीं बन जाता, उसी तरीके से जन्म पत्रिका हाथ में लेने से आप ज्योतिषी नहीं बन पाएंगे। आप पढ़ करके ये ज़रूर विचार लेंगे कि आपका फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, पर अंत में एक सही ज्योतिषी की सलाह तो आपको चाहिए ही होगी। और उसके लिए आपको बता देता हूं कि 6 तारीख को हम आ रहे हैं मुंबई, 7 तारीख को हम हैं पुणे में, और उसके बाद में 9 तारीख को हम वापस हैं मुंबई में, 10 तारीख को हम रहेंगे नागपुर में। तो ऐसे में अगर आप भी मिलना चाहते हैं, आप आकर के हमारे से सेम फेस टू फेस मिलना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको अपॉइंटमेंट बुक करना होगा और अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए साइड में जो नंबर है इन पे आपको संपर्क करना ही होगा। ध्यान रखिएगा कि कभी भी आपका पास्ट जो है, भूतकाल जो है, उसे कोई नहीं बदल सकता, और जो इस चीज़ को बोलता है कि बदल देगा तो सिर्फ और सिर्फ आपको भ्रमित कर रहा है।
पर मैं आपका भविष्य जरूर बदल सकता हूं। यहां पे साथ सिर्फ आपका ही चाहिए है। अगर आप जिस राह में बता रहा हूं, अगर उस राह पे चल लिए तो उसके बाद में आपको सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। अब बात करते हैं कवच निर्माण की। जैसे कि होली के बाद में अब फिर से शुभ मुहूर्त आने वाला है कवच निर्माण का। 2 अप्रैल से नवरात्रि स्थापना से 10 अप्रैल तक, रामनवमी तक हम लगातार आपके लिए कवच का निर्माण करने वाले हैं। कोई आपकी समस्या है, कोई आपकी कामना पूर्ति है, तो उसके लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। जो स्क्रीन पे आप नंबर्स देख रहे हैं, इस पे अगर आप संपर्क करेंगे सुबह के 9 बजे से लेके शाम के 7 बजे तक, तो यहाँ तक मेरे टीम के पंडितगण आपकी सेवा में उपस्थित रहेंगे। कोशिश करेंगे, 100% कोशिश करेंगे कि जो भी आपकी प्रॉब्लम है, जो भी आपकी समस्या है, उसका समाधान आपको जरूर खोज करके दे दें। ऐसे में वर्तमान समय को देखते हुए कुछ कवच हैं जिनके बारे में मैं स्वयं ही आपको बता देता हूं। सबसे पहले बात करता हूं लक्ष्मी नारायण कवच की। हम सभी लक्ष्मी चाहते हैं और साथ ही अच्छे संस्कार भी चाहते हैं। अक्सर देखेंगे बड़े घराने के बच्चे जो होते हैं वो गलत राह पे होते हैं। शराब पीना, ड्रग्स लेना, गलत लोगों के साथ में उठना बैठना, गलत धारणाएं पालना। तो ऐसे में जहां लक्ष्मी का नारायण के साथ में आगमन होता है, वह लक्ष्मी सात्विक होती है, नीतिपूर्ण उपार्जित होती है। वह लक्ष्मी चिरकाल तक स्थायी रहती है, क्योंकि नारायण में ही ऐसा गुण है जो चंचला लक्ष्मी को बांध करके रख सके। तो Jyotish अनुसार भी भगवान विष्णु बृहस्पति ग्रह के लिए पूज्य हैं। बृहस्पति ग्रह गृह सुख, संतान सुख, सौभाग्य, समृद्धि और आध्यात्मिक उन्नति के लिए कारक ग्रह माने जाते हैं। वहीं भौतिक सुख सुविधाओं के लिए, भौतिक सुख समृद्धि के लिए देवी लक्ष्मी को माना जाता है, जो शुक्र ग्रह से संबंधित हैं। और सुख सौभाग्य के साथ में भौतिक समृद्धि संपन्न होना अनिवार्य है। इसलिए लक्ष्मी नारायण दोनों की शक्तियों का वर्ण एक साथ करना ही लक्ष्मी नारायण कवच का विशेष अभिप्राय है। अब बात करूंगा नवग्रह दोष निवारण कवच की। जैसा कि हम सब जानते हैं, आकाश में नवग्रह हैं और उनमें संसार का समस्त रहस्य छुपा हुआ है। हर मनुष्य यानी कि मैं और आप किसी ना किसी ग्रह में जन्म लेते हैं और उसका स्वभाव और व्यवहार उसी ग्रह के स्वभाव अनुसार प्रभावित रहता है। और ग्रह अगर व्यक्ति के अनुकूल है तो वो मनुष्य को सुख सौभाग्य प्रदान करता है, पर वहीं पे अगर अनिष्टकारी हैं तो मनुष्य को दुर्भाग्य के भंवर में घेर लेते हैं, जिससे कि बार-बार अलग-अलग तरीके की समस्याएं, बाधाएं से आदमी त्रस्त रहता है।
तो नवग्रह दोष निवारण कवच के प्रभाव से बहुत जल्द अलग-अलग ग्रहों की दोषों से आप राहत प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार हो या घर, दोनों में विवाद हो या नुकसान, हर जगह नवग्रह दोष निवारण कवच समान रूप से लाभकारी सिद्ध होता है। फिर बात आती है धन कुबेर कवच की। लक्ष्मी और नवग्रह की कृपा से लक्ष्मी की प्राप्ति तो हो जाती है, लेकिन संचय के बिना, स्थिर लक्ष्मी के बिना भाग दौड़ का कोई अर्थ नहीं है। और शास्त्रों में भी लक्ष्मी साधना के साथ साथ कुबेर की पूजा का वर्णन है। कुबेर लक्ष्मी द्वारा प्रदत्त धन वैभव को अनंत काल तक संरक्षित रखते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस प्रकार जल, वायु और अग्नि ये सभी देवता इनके होते हैं, उसी तरह धन धान्य के वैभव के यश के अधिष्ठाता कुबेर महाराज हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि देवी देवताओं के कोषाध्यक्ष यानी कि ट्रेजरर जिसे बोलते हैं वो कुबेर महाराज हैं। इसलिए जिनको अपनी संपत्ति को, वैभव को पीढ़ियों के लिए संजोना है, उनके लिए धन कुबेर कवच बहुत ज्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। हमेशा याद रखिएगा, बीता हुआ कल कोई नहीं बदल सकता, लेकिन आने वाला कल हमेशा बदला जा सकता है और स्वयं ही बदल सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स है, जो आज के दिन को 100% पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में जो भी जॉब करते हैं लोग, उनके लिए आज का दिन बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा और सफलताओं से भरा हुआ हो सकता है। वहीं पे व्यापारिक लोगों के लिए आज का दिन धन कमाने का है। अच्छे से मेहनत कीजिएगा, बहुत प्रॉफिट कमाने की आज के दिन संभावनाएं आपके लिए बन रही है। यहीं पे यंगस्टर्स जो हैं, एग्जाम्स अगर आपके पास में आ रहे हैं तो ऐसे में आज के दिन रिविलेशंस का दिन है, अच्छे से कोर्स पूरा होने का दिन है, या तो फिर अगर कोई सैम्पल पेपर्स आप टेस्ट करने वाले हैं, प्री बोर्ड्स के लिए आप कोशिश कर रहे हैं, या कोई भी पेपर्स जैसे कि कंपटीशन एग्जाम के लिए दिए जाते हैं उसकी तैयारी है, तो आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। ऐसे में घर परिवार से पूरा सपोर्ट मिलने वाला है, जो चीज़ मांगेंगे वो चीज़ मिल सकती है। बस ध्यान यही रखना है कि मांगना उतना ही है जितना स्वयं वापस बचा सके। ऐसे में ये चीज़ पॉसिबल नहीं है कि आप कुछ भी मांगें और सामने वाला आपको दे दे। घर के सुख की बात कीजिए, दाम्पत्य सुख की बात कीजिए, सोसाइटी में अप्रिसिएशन की बात कीजिए, हर तरफ से आज का दिन बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। आत्मविश्वास से परिपूर्ण रहेंगे। कोई भी मीटिंग है तो उसके लिए ऑल द बेस्ट आपको ऑलरेडी बोल देता हूँ, काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपकी मीटिंग होने वाली है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए लाइट ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ये ओवरऑल सिचुएशन को 80% आपके लिए सपोर्टिव बनाते हैं। ऐसे में कंफ्यूज्ड रहना, मेंटली परेशान रहना, डिप्रेस्ड रहना, ये आज के दिन आपको देखने को मिल सकता है स्वयं के साथ में, पर क्रोध नहीं आएगा।
ऐसे में आज के दिन खुद को थका हुआ मानना, खुद को हारा हुआ मानना, ये पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, जबकि है नहीं। इमोशनली आपको ऐसा लग सकता है, इसकी संभावनाएं ज़्यादा हैं। ऐसे में घर में बच्चों के साथ में कलह कलेश हो जाना, मतभेद हो जाना, मतभेद है ये बात ध्यान रखिएगा, मनभेद नहीं है। तो मतभेद होने में कोई समस्या नहीं है, मतभेद जो है वो वापस मत अनुसार सही भी हो सकता है। ऐसे में बिजनेसमैन को आज के दिन हानि उठानी पड़ सकती है और वहीं पे जो जॉब करने वाले हैं उनके ऊपर फोर्सफुली उनसे कोई काम कराया जा सकता है, चाहे उनको कुछ सिखाने के लिए हो या सिर्फ और सिर्फ अपनी पोजीशन का पावर दिखाने के लिए हो। कमज़ोर और थकावट भी आज के दिन आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी और ऐसे में छाती के दर्द से यानी कि चेस्ट पेन से आपको आज के दिन ज़्यादा सावधान रहना है। शुभ रंग आपके लिए रहेगा ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, उसी के साथ में साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 28 डॉट से आज के लिए 67% सपोर्टिव बनाते हैं आज के दिन को। तो ऐसे में गुस्सा आना, झुंझला जाना, लोगों के ऊपर बरस जाना, घर परिवार में जो सपोर्टिव हैं उनके ऊपर भी कुछ ऐसी चीज़ें बोल देना या ऐसा कुछ कर देना जिससे कि सामने जो सपोर्ट मिल रहा था सपोर्ट हट जाए, ये आपको आज के दिन देखने को मिल सकता है। सिर्फ आज के दिन ही नहीं, आगे के दो दिन जो हैं लगातार वो ऐसे ही बीतने वाले हैं, ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। सामने से इंसान अपने आप चल के आपकी मदद भी लेगा और उसके बाद में आप पे आरोप भी लगा दे, इसकी संभावनाएं भी ज़्यादा हैं। खास तौर पे आज के दिन जो भी मेल्स हैं जो इस एपिसोड को देख रहे हैं, आदमी हैं, लड़के हैं, उनको यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है कि महिलाओं से आज के दिन सावधान रह करके आपको चलने की ज़रूरत है। सामने वाले आपकी सहायता भी ले लेंगे और उसके बाद में वापस आपको सुना करके भी निकल जाएंगे, जिससे आपका क्रोध और बढ़े। इसकी वजह से थोड़ा अपने आप को संभल करके आज के दिन किसको हेल्प करते हैं ये सोचिएगा। जिनको भी हेल्थ की प्रॉब्लम है उनको यहाँ पे सांस लेने में समस्या, दस्त की प्रॉब्लम, बवासीर की प्रॉब्लम, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम ये देखने को मिल सकती है। ऐसे में शुभ रंग जो है वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा पावर देने के लिए यहाँ पे रहने वाला है रॉयल ब्लू कलर। शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, पर यहाँ पे जन्म तारा का साथ मिलने से आपके लिए 33% डिडक्ट हो जाते हैं पॉजिटिवनेस के अंदर। पर अष्टक वर्ग में वापस से 28 डॉट मिल रहे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी पॉजिटिवनेस आपको देंगे। तो 67% पॉजिटिविटी आज के दिन आपको मिलने वाली है। ऐसे में जो भी व्यापारी लोग हैं, खास तौर पे आपको बता देता हूं, जो भी बिजनेस करते हैं, खास तौर पे बिजनेस वो जो कि सरकार के साथ में लेन देन का है, रॉ मटेरियल देते हैं, कंस्ट्रक्शन है, इंजीनियर है या तो फिर डेवलपर्स हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। कोई अटका हुआ काम जो था वो आज के दिन आपका निकल सकता है।
ऐसे में सोर्सेज आपके बहुत सारे नए नए डेवलप हो जाएंगे, ऐसे लोग आपके पास में बहुत सारे डेवलप हो जाएंगे जो कभी भी आपका काम अटके तो आपका काम निकलवा दें। आज के दिन प्रॉफिट्स भी बहुत मिलेंगे, अलग-अलग जगहों से आज के दिन स्ट्रीम्स जो है वो आपके लिए ओपन हो सकती है। वाहन का सुख बोलिए, दाम्पत्य सुख बोलिए, परिवार का सपोर्ट बोलिए, उनका प्यार बोलिए, ये सभी चीज़ें आज के दिन आपको ज़रूर मिलेंगी और बहुत ही ज़्यादा अधिक मात्रा में मिलने वाली हैं। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं सिंह राशि की, तो यहाँ पे सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं, ये 100 नहीं बल्कि 200% आज के दिन को पॉजिटिव बनाते हैं। ऐसे में जो भी काम कर रहे हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा दिलचस्पी आएगी और दिलचस्पी के कारण काम करने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है। आसपास में कोई आज हेल्प भी मांगता है तो बहुत ही आसानी से आप उनको हेल्प देने के लिए भी तैयार रहेंगे। मूड बहुत अच्छा रहेगा। ऐसे में मूड जब अच्छा होता है इंसान का तो आसपास वाले लोगों को भी खुश कर देता है, खुद की सेल्फ कॉन्फिडेंस भी बढ़ता है और लोग अट्रैक्ट होते हैं। क्योंकि समस्याएं किसके ज़िंदगी में नहीं है, हर किसी के है, पर अपनी समस्याओं को ओझल करके कोई इंसान खुश रह करके दिखाए तो आसपास में जितने भी दुखी लोग हैं वो सुख की तरफ खींचे चले आते हैं। तो ये चीज़ आज आपको स्वयं के साथ में होती हुई नज़र ज़रूर आने वाली है। जो भी काम करेंगे उसमें सफलता मिलेगी, प्रॉफिट ज़रूर मिलेगा। ऐसे में दोस्तों से मिलकर के खुशी और आनंद के पल भी बिताने को मिलेंगे। घर परिवार से, अपने लाइफ पार्टनर से जो भी एक्सपेक्टेशंस है आज के दिन फुलफिल ज़रूर होने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं कन्या राशि की, तो फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है जो कि आपके लिए मिले जुले प्रभाव देने वाला बनता है। पर वहीं पे साधक तारा का साथ मिल जाना, अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स, ये 67% सपोर्ट भी देते हैं। तो ऐसे में चिंता होना, फ्यूचर की चिंता होना, बच्चों की बीमारी को लेके चिंता होना, लाइफ पार्टनर के खर्चों को लेके चिंता होना, घर में बहन है, भाई है, उनकी शादी को लेके चिंता होना, तो ये चिंताओं से आज के दिन ज़रूर घिरे रह सकते हैं। ऐसे में अगर आप महिला हैं, खास तौर पे प्रेग्नेंट महिला हैं, तो अपनी बहुत ज़्यादा देखभाल करें। आपको बहुत ही दबी जुबान में बोल रहा हूँ, आपको इससे ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। आज के दिन जो भी बिजनेस करते हैं उनका भी मन नहीं लगे, उसके कारण लॉसेज उठाने पड़ सकते हैं, या कोई बहुत अच्छी डील आ रही है तो उसको अपने हाथों से फिसलता हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे भारत के बाहर जो भी गैम्बलिंग करते हैं, कसिनोज में खेलते हैं, सट्टा खेलते हैं, उनको आज के दिन लॉसेज हो सकते हैं। थोड़ा संभल करके, सोच समझ करके फिर अपने दांव पेच खेलिएगा आज के दिन। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए सिल्वर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स, ये आज के दिन को 67% सपोर्ट का बनाते हैं। क्योंकि अक्सर मैं आपको बताता हूँ फोर्थ हाउस का चंद्रमा जो है वो नेगेटिव होता है, तो ऐसे में खास तौर पे आज के दिन जो भी लोग यहाँ पे बता देता हूँ, शनि के साथ में और मंगल के साथ में है, तो यहाँ पे बॉसेस के थ्रू आज के दिन आपको परेशानियां बहुत झेलनी पड़ सकती हैं। आप प्रिंसिपल से गाइडेड हैं। एक इंसान सेट ऑफ रूल्स के साथ में चलने वाला होता है, आप वैसे इंसान हैं, सीधे सीधे चलने वाले इंसान हैं, तो इसके कारण आज के दिन समस्याएं बहुत फेस करनी पड़ सकती हैं। सही और गलत आप सोचते रह जाएंगे और आपको फोर्स किया जाएगा कि गलत का साथ दीजिए, तो इससे आप स्वयं को बहुत ही ज़्यादा टेंशन में पाएंगे। मेंटली भी अनस्टेबल रहेंगे, क्योंकि तुला राशि की एक आदत है, हर चीज़ नाप तोल करके करता है। अगर कुछ स्वयं के साथ में बुरा हुआ है तो वापस जब बुरा करेगा तो वो नाप तोल करके ही करता है। तो यहाँ पे आज ये चीज़ आपको ज़रूर देखने को मिलेगी कि जो भी चीज़ कर रहे हैं उसमें परेशानियाँ बहुत देखने को मिलेंगी। घर परिवार से प्यार जो मिलता है वो प्यार भी अच्छे से नहीं मिल पा रहा है, सामने से ताने मिल रहे हैं। घर परिवार के अंदर अगर देखेंगे, अपने दाम्पत्य जीवन में देखेंगे तो परेशानियां ज़्यादा देखने को मिलेगी और ख़ुद की हेल्थ को भी देखेंगे तो आज के दिन आपको मेजरली ब्लड लॉस के कारण या तो फिर हाई ब्लड प्रेशर के कारण परेशानियां देखने को मिलने वाली हैं। ऐसे में आपके लिए शुभ रंग जो है वो रहने वाला है येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 40 डॉट्स जो 100, 200, 300, यहाँ पे आप बोल दीजिए हज़ार गुना आपके दिन को पॉजिटिव बना रहे हैं। सबसे पहले शुक्र का साथ होना, मंगल का साथ होना, तो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव सिचुएशन भी बनाते हैं। तो इसके कारण आज के दिन धन संपत्ति से लाभ होना, खुद का बिजनेस है तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल सिचुएशंस आज आपके लिए बनने वाली हैं। जिस तरीके का आपका व्यवहार है लोगों के साथ में, उससे आपको प्रॉफिट आज के दिन बहुत अच्छा मिलने वाला है। सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरे रहेंगे। यंगस्टर्स भी आज के दिन अट्रैक्शन में आकर के बहुत लोगों से दोस्ती करेंगे अक्सर, क्योंकि लोग जैसे बोलते हैं कि ये लड़का है पर लड़कियों की दोस्ती ज़्यादा है, या ये लड़की है इसके लड़कों की दोस्ती ज़्यादा है। तो ये चीज़ें आज आपको स्वयं के साथ में देखने को मिलेगी कि आप हैं किसी जेंडर के, दोस्त जो हैं वो सारे वो दूसरे जेंडर के हों। ऐसे में इमोशनल बहुत इंसान हो जाता है, जो भी काम करता है उसमें स्ट्रेट एज एन एरो रहने की कोशिश करता है। जहां पे भी काम करता है अप्रिसिएशन पाना चाहता है, प्यार का भूखा होता है। ये चीज़ आज आपको देखने को मिलेगी और ये प्यार जो है वो आज आप पे बरसाया जाने वाला है। शुभ रंग ऐसे में रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए सेकंड हाउस में चंद्रमा, क्षेम तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ये ओवरऑल सिचुएशन को आज के लिए आपके यहाँ पे 70 से 75% तक सपोर्ट का बनाते हैं। तो ऐसे में आज के दिन जो काम कर रहे हो उसमें अड़चने ज़्यादा देखने को मिली। अड़चन सिर्फ प्लानिंग के कारण नहीं है, ये आपके आसपास में जो लोग हैं जो नहीं चाहते हैं कि आप सफल हो, उनकी भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी कि आदत जो है रास्ते में रोड़े अटकाने की, वो रोड़े अटकाते हुए नजर आएंगे। मेंटली बहुत ही ज़्यादा परेशान रहेंगे, उलझन से भरे रहेंगे, कंफ्यूज रहने वाले हैं। और जो आसपास में लोग आपके काम करते हैं, आपके खुद के सहकर्मी जो हैं, कलीग्स हैं, आपके अंदर जो काम करते हैं, उनसे भी आज के दिन सपोर्ट नहीं मिलेगा, उल्टा वो आपके अगेंस्ट में जाते हुए नजर आएंगे। फिर चाहे आप सही ही बात क्यों ना बोल रहे हो, पर तो भी सपोर्ट आज के दिन नहीं मिलेगा। फिर आप चाहे घर परिवार के सपोर्ट की बात कीजिए, अपने खुद के लाइफ पार्टनर के सपोर्ट की बात कीजिए, तो वो भी आज के दिन आपको सपोर्ट करते हुए नजर नहीं आएंगे। हेल्थ वाइज आंखों का आज के दिन बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और खर्चों पर बहुत ज़्यादा काबू रखने की ज़रूरत है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए स्वयं राशि भाव में ही चंद्रमा है, वहीं पे प्रत्यारी तारा का साथ होने से आपको थोड़ी नेगेटिविटी ज़रूर देखने को मिल सकती है। पर अष्टक वर्ग में फिर से 34 डॉट्स हैं जो आज के दिन को 67% आपके लिए पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरे रहेंगे, खुद के बारे में ज़्यादा सोचेंगे, मैं कैसा दिखता हूँ, मैं कैसा चलता हूँ, मैं क्या पहनता हूँ, मैं ज़िंदगी में कहाँ पहुँचना चाहता हूँ, खुद पे बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटर आज के दिन आप रहने वाले हैं। जो भी सुख सुविधाएं चाहिए, सांसारिक सुख चाहिए है, वो सभी सांसारिक सुख मिलने वाले हैं। हेल्थ वाइज कोई परेशानी नहीं रहने वाली, इनकम बहुत अच्छी रहने वाली है। अगर कलेक्शन के लिए निकल रहे हैं तो यहाँ पे कलेक्शन भी आज के दिन बहुत अच्छा होने वाला है। खास तौर पे अगर आप कोई सेलिब्रिटी हैं या तो फिर स्ट्रगलर हैं, तो ऐसे में आज के दिन कोई अच्छी न्यूज़ मिल जाना, कोई छोटा मोटा रोल ही मिल जाना, उससे भी आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। ओवरऑल बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली दिन है। इस दिन का जितना ज़्यादा यूटिलाइज करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। तो ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है जो कि नेगेटिव है, पर अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स मिल रहे हैं। ये आपको 33% सपोर्ट देने का भी काम कर रहे हैं। प्रत्यारी तारा का साथ ये वापस से 33% छीन लेता है, तो ओवरऑल 30 से 33% तक का सिर्फ सपोर्ट मिल रहा है। तो ऐसे में आज के दिन आसपास के लोगों के बजाय स्वयं से बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। पुरानी चीज़ों को लेके डिप्रेस होना, गुस्सा हो जाना, सामने कोई दूसरा आदमी कुछ काम कर रहा है, सामने कोई दोस्त नई गाड़ी लेके आया है, या तो फिर सामने दूसरा कोई रिश्तेदार है, उसने कुछ अच्छी डील क्रैक कर दी है, आगे बढ़ रहा है, तो इस चीज़ को लेके ईर्ष्या भाव जो है वो बहुत ज़्यादा आएगा। फिर आसपास में चाहे कितना भी कोशिश हो रही हो कि आपके मूड को अच्छा कर लें, पर आप स्वयं ही अपने मूड को सुधारने के लिए तैयार नहीं होंगे। यहाँ पे जो भी व्यापारी वर्ग के लोग हुए उनको लॉसेज उठाने पड़ सकते हैं। अपने मूड खराब होने के कारण जो अच्छा काम सामने हो रहा था उससे भी हाथ धो बैठेंगे। डर और बेचैनी का माहौल रहेगा। कोई भी यात्रा कर रहे हैं तो बिना बात के, बिना किसी काम के, बिना किसी गोल के आप यात्रा करते हुए नजर आने वाले हैं। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए ब्राइट येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री।
अब बात करते हैं मीन राशि की। तो इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, शेम तारा का साथ अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स ये दिन को 100% पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में जो भी व्यापारी वर्ग के लोग हैं उनके लिए उन्नतिशाली दिन है। जो भी बिजनेस, जो भी सॉरी जॉब करते हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है। कलीग से जो आपको सपोर्ट चाहिए, कोई आपको मीटिंग सेटअप करनी है, कहीं पे आपको कोई हेल्प चाहिए, आपका कोई काम अटका हुआ है, तो वहाँ पे आज के दिन आपका फ्रेंड सर्कल और आपका कलीग्स का सर्कल बहुत काम आने वाला है। यहीं पे जो आपके सीनियर्स हैं, अगर आपको सीनियर्स की आंखों में आना है तो आज कोई भी मीटिंग है अपना वहाँ पे ज़रूर मत रखिएगा, अपनी ओपिनियन ज़रूर रखिएगा, ओपिनियनेटेड रहेगा, ताकि जो सामने वाला आपका बॉस है, आपका जो सीनियर है, उसकी आंखों में आप आ जाएंगे। और बात ध्यान रखिएगा, ओपिनियन जो है सोच समझ करके दीजिएगा। ऐसे ही फालतू में अगर बात करनी है तो उससे आंखों में ज़रूर आएंगे पर वो पॉजिटिव नहीं रहेगा। जो यंगस्टर्स हैं अभी अभी अपना करियर स्टार्ट किए हैं, उनके लिए यहाँ पे ज़रूरी बहुत है कि अपने सीनियर्स जो हैं उनकी आंखों में आए, अपनी एफर्ट से आए, ताकि सामने वाला अप्रिशिएट करे। तो उस चीज़ का आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। यहाँ पे जीवन के सारे सुख आज के दिन आपको मिलेंगे। वाहन का सुख बात कीजिए, पारिवारिक सुख की बात कीजिए, दाम्पत्य सुख की बात कीजिए, आसपास में जो अप्रिशिएट करने वाले लोग हैं उनकी बात कीजिए। हेल्थ वाइज कोई समस्या देखने को नहीं मिलने वाली। और ऐसे ही समय में घर में किसी चीज़ की कमी लग रही है तो उस कमी को आज के दिन पूरा करते हुए भी नज़र आ सकते हैं। ऐसे में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए लाइट ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि सोमवार को ही शिव जी का दिन क्यों माना जाता है। जैसे कि आप सब जानते हैं आज सोमवार है, सोमवार का राशिफल है ये और भगवान शिव का दिन है। आज मैं आपको बतलाने जाने वाला हूं कि सोमवार ही शिव जी का दिन क्यों माना जाता है। तो सनातन धर्म में हर दिन का संबंध किसी न किसी देवता से किया गया है। रविवार को भगवान सूर्य की उपासना की जाती है, मंगलवार को भगवान हनुमान जी की, तो वहीं पे कहीं किसी मंगल मूर्ति गणपति का भी दिन माना जाता है। ठीक ऐसे ही भगवान शंकर का सोमवार को सबसे ज्यादा पूजे जाने वाला दिन है। शिव महापुराण के अनुसार प्राणियों की आयु का निर्धारण करने के लिए भगवान शंकर ने काल की कल्पना की। उसी से ही ब्रह्मा से लेकर अत्यंत छोटे जीवों तक की आयु का अनुमान लगाया जाता है और उस काल को ही व्यवस्थित करने के लिए महाकाल ने सात वारों की कल्पना की। सबसे पहले ज्योति स्वरूप सूर्य के रूप में प्रकट होकर आरोग्य के लिए पहले वार की कल्पना की। अब इसे रविवार भी कहते हैं, अदितवार भी कहते हैं। फिर आता है अपनी सर्व सौभाग्यदात्री शक्ति के लिए दूसरे वार की कल्पना की। उसके बाद अपने ज्येष्ठ पुत्र कुमार के लिए अत्यंत सुंदर तृतीय वार की कल्पना की। इसके पश्चात सर्व लोकों की रक्षा का भार वहन करने वाले परम मित्र मुरारी के लिए चतुर्थ वार की कल्पना की।
देवगुरु के नाम से पंचमवार की कल्पना कर उसका स्वामी यम को बना दिया। असुर गुरु के नाम से छठे वार की कल्पना करके उसका स्वामी ब्रह्मा को बना दिया और सप्तम वार की कल्पना कर उसका स्वामी इंद्र को बना दिया। नक्षत्र चक्र में सात मूल ग्रह ही दृष्टिगोचर होते हैं, इसलिए भगवान ने सूर्य से लेकर शनि तक के लिए सात वारों की कल्पना कर ली। राहु और केतु क्योंकि छाया ग्रह हैं, मैं बार-बार आपको बताता हूं, राहु और केतु ग्रह में नहीं माने जाते हैं। Jyotish के अनुसार हम इन्हें ग्रह मानते हैं, पर ये छाया ग्रह हैं, शैडो प्लैनेट्स हैं। इसके कारण दृष्टिगत न होने से उनके वार की कल्पना नहीं की गई है। ऐसे भगवान शंकर की उपासना हर वार को अलग-अलग फल प्रदान करने के लिए होती है। मतलब स्वास्थ्य संपत्ति, रोगनाश, पुष्टि, आयु, भोग तथा मृत्यु की हानि के लिए रविवार से लेकर शनिवार तक भगवान शंकर की आराधना की जानी चाहिए। सभी वारों में जब शिव फलप्रद हैं तो फिर सोमवार का ही आग्रह क्यों किया गया है? ऐसा लगता है कि मनुष्य मात्र को संपत्ति से अत्यधिक प्रेम होता है, इसलिए उसने शिव के लिए सोमवार का चयन किया। पुराणों के अनुसार सोम का अर्थ है चंद्रमा, और चंद्रमा भगवान शंकर के शीश पर मुकुटायमान होकर अत्यंत सुशोभित होता है। लगता है कि भगवान शंकर ने जैसे कुटिल, कलंकी, कामी, वक्री और क्षीण चंद्रमा को उसके अपराधी होते हुए भी क्षमा कर अपने शीश पर स्थान दिया है, वैसे ही भगवान हमें भी उनके सिर पर नहीं तो अपने चरणों पे जगह अवश्य देंगे। ये याद दिलाने के लिए सोमवार को ही लोगों ने शिव का वार बना दिया। अथवा सोम का अर्थ सौम्य होता है। भगवान शंकर अत्यंत शांत समाधिस्थ देवता हैं और इस सौम्य भाव को देखकर ही भक्तों ने उन्हें सोमवार का देवता मान लिया। सहजता और सरलता के कारण ही इन्हें भोलेनाथ कहा जाने लगा। अथवा सोम का अर्थ होता है उमा के सहित शिव। केवल कल्याणकारी शिव की उपासना न करके साधक भगवती शक्ति की भी साथ में उपासना करना चाहता है, क्योंकि बिना शक्ति के शिव की रहस्य को समझना बहुत ज्यादा कठिन है। इसलिए भक्तों ने सोमवार को शिव का वार स्वीकृत किया। अथवा सोम का अर्थ चंद्रमा है और चंद्रमा मन का प्रतीक है। जड़ मन को चेतनता से प्रकाशित करने वाला परमेश्वर ही है। मन की चेतनता को पकड़कर हम परमात्मा तक पहुंच सकें, इसलिए देवाधिदेव महादेव की उपासना सोमवार को ही की जाती है। आशा करता हूं कि अब कम से कम आपको यह जरूर मालूम चल गया होगा कि सोमवार के दिन ही क्यों महादेव की उपासना करने का सबसे ज्यादा मान्यता है।
हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे, घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।